नमस्कार, आप देख रहे हैं FilmiBeat. Purab हुआ Thapki के लिए बेहद परेशान, दिलवाएगा Thapki और उसकी मां को इंसाफ मुकुल को लेकर। वेल, यहाँ पर आप सब देख रहे हैं कि किस तरीके से Thapki और Purab के बीच अच्छी सी नज़दीकियां देखने को मिल रही हैं। जहां एक तरफ Purab जो है वो Thapki को बेहद प्यार करता नजर आ रहा है, ये अलग बात है वो उससे कुछ कह नहीं पाता। यहाँ पर Purab जो है वो Thapki को हर वक्त कुछ इस तरीके से बड़े ही प्यार से देखता है और अब तो मांग भी भरता नजर आया था वो Thapki का, जिसे देखकर बेहद इमोशनल हो गई थी Thapki. और अब आप देखेंगे कि किस तरीके से Purab जो है वो Thapki को इंसाफ दिलाने की पूरी कोशिश करता है और यहाँ पर सामने आ जाता है Thapki और उसकी माँ का सच। यहाँ पर Purab Thapki की माँ से पूछता है कि आखिर कौन है जिसने आपको और Thapki को पूरी जिंदगी परेशान किया, कौन है वो जिसकी वजह से आप और Thapki दोनों परेशान रहे। जिसके बाद यहाँ पर मुकुल आ जाता है और वो कहता है कि मेरी वजह से ये दोनों परेशान रहे। ये सुनकर Thapki और उसकी माँ दोनों ही शॉक्ड हो जाती हैं। तो वहीं पर घर वालों को भी पता चलता है। यहाँ पर मुकुल अपनी बात कहता है कि मेरी वजह से ये सब कुछ हुआ है। जिसके बाद यहाँ पर Thapki जो है वो Purab को अंदर ले जाती है और Purab से कहती है कि ये सब कहने की क्या ज़रूरत थी, तुम कौन होते हो ये सारी बातें बोलने के लिए, ये मेरे घर का मैटर था और मैं इसे खुद शॉर्ट आउट करती। जिसके बाद जो Purab होता है वो कहता है कि नहीं Thapki, तुमने बहुत सहा है और तुम्हारी माँ ने भी बहुत सहा है, अब बारी है मुकुल अंकल के सहने की और अब उन्हें ये सहना ही होगा। जिसके बाद आप देख सकते हैं जो Purab होता है वो जानता है कि Thapki और उसकी माँ कितनी परेशान हुई हैं। तो अब Purab ने ठान लिया है कि वो Thapki और उसकी माँ को इंसाफ दिला कर रहेगा। फिलहाल Thapki में बहुत सारे इंटरेस्टिंग ट्विस्ट एंड टर्न्स आने वाले हैं और Thapki और Purab यूं ही करीब आते चले जाएंगे। इस वीडियो में बस इतना ही।